अक्टूबर माह में मेष राशि वालों को कई उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। कुछ काम आपके अटक सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग, खासकर मेडिकल के स्टूडेंट्स को पढ़ाई में दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। वहीं आपके काम बनते बनते अटक जाएंगे। महीने के लास्ट का जो समय है, इस समय आपको बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा। और क्या-क्या इस महीने आपके साथ होने वाला है और किन-किन सावधानियों के साथ आपको आगे बढ़ना चाहिए, अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस सोशल मीडिया परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूं। और आज मैं आपके सामने लेकर आई हूं मेष राशि वालों का अक्टूबर माह का मासिक राशिफल। सबसे पहले व्रत और त्योहारों की बात कर लेते हैं। तो 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जाएगी। 2 अक्टूबर को ही सर्व पितृ अमावस्या आ रही है और इस दिन लास्ट श्राद्ध किया जाएगा और उसके बाद में श्राद्ध पक्ष की समाप्ति हो जाएगी। 3 अक्टूबर को नवरात्रि प्रारंभ हो रही है और 3 अक्टूबर को घट स्थापना की जाएगी। 11 अक्टूबर को दुर्गाष्टमी का पर्व बड़ी धूमधाम से मनाया जाएगा। 12 अक्टूबर को दशहरे का पर्व यानी विजयदशमी का पर्व मनाया जाएगा। 16 अक्टूबर को शरद पूर्णिमा आ रही है, जो कि शरद ऋतु के आगमन का प्रतीक है और इसका अपना विशेष महत्व है। 20 अक्टूबर को करवा चौथ का व्रत सभी सुहागिनें बड़े ही धूमधाम से मनाएगी। 24 अक्टूबर को रमा एकादशी का व्रत किया जाएगा। वहीं 29 अक्टूबर को धनतेरस का पंच दिवसीय पर्व प्रारंभ हो जाएगा, जिसे हम दीपावली के पर्व के नाम से जानते हैं। 31 अक्टूबर को रूप चतुर्दशी मनाई जाएगी। तो ये इस माह के कुछ विशेष व्रत और त्योहार हैं जो कि इस महीने को बहुत ही विशेष बना रहे हैं। अब आते हैं कि ग्रहों की स्थिति के हिसाब से इस महीने क्या बड़े-बड़े फेरबदल होने वाले हैं। तो सबसे पहले ग्रहों के राजा सूर्य की बात करते हैं, जो कि वर्तमान में अपनी मित्र राशि कन्या में विराजमान है और 17 अक्टूबर को वे अपनी नीच की राशि तुला में प्रवेश कर जाएंगे। उसके बाद सूर्य के परिणाम इतने अच्छे नहीं रहेंगे, थोड़ा सा संभल कर रहने की आवश्यकता रहेगी। बुध जो कि वर्तमान में अपनी उच्च की राशि कन्या में विराजमान है, 10 अक्टूबर को अतिमित्र राशि तुला में प्रवेश करेंगे और 29 अक्टूबर को पुनः अपनी शत्रु राशि वृश्चिक में प्रवेश कर जाएंगे। मंगल ग्रह की बात करें तो वर्तमान में अपनी सम राशि मिथुन में विराजमान है और 20 अक्टूबर को वे भी नीच के होकर अपनी नीच की राशि कर्क में विराजमान होंगे। गुरु ग्रह पूरे माह अपनी सम राशि वृषभ में विराजमान रहेंगे। वहीं शुक्र वर्तमान में अपनी खुद की राशि तुला में विराजमान है और 13 अक्टूबर को अपनी शत्रु राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे। शनि ग्रह पूरे माह अपनी खुद की राशि कुंभ में स्वग्रही होकर विराजमान रहेंगे और राहु और केतु अपनी सम राशियां मीन और कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये तो हुई ग्रहों के फेरबदल की बात। अब आपको पता है कि ग्रहों की इन स्थितियों के आधार पर ही तय होता है मासिक राशिफल। यानी अब हम बिना कोई देर किए हुए शुरुआत करते हैं हमारे अक्टूबर माह के मेष राशि वालों के मासिक राशिफल की। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल दे रही हूं ये चंद्र गणनाओं पर आधारित है और आप इसे अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपके राशि स्वामी की बात करेंगे जो कि है मंगल। मंगल 20 अक्टूबर तक तो आपकी पराक्रम भाव में जाकर विराजमान रहेंगे, यानी मिथुन राशि में बैठेंगे, थर्ड हाउस में बैठेंगे। परंतु 20 अक्टूबर को मंगल हो जाएंगे नीच के और नीच के होकर आपके सुख स्थान में आकर विराजमान होंगे। अब मंगल की स्थिति की अगर मैं बात करूं तो चूंकि आपके राशि स्वामी हैं, 20 अक्टूबर तक तो आपकी पावर को बढ़ाएंगे, मेंटल स्ट्रेंथ को बढ़ाएंगे, प्रभाव को बढ़ाएंगे, डिसीजन मेकिंग को बढ़ाएंगे और स्ट्रांगली आप अपने डिसीजन ले पाएंगे। परंतु उसके बाद चीजें वैसी नहीं रहेगी जैसी आपको दिख रही है या फिर जैसे परिणाम अभी आपको मिल रहे हैं, क्योंकि मंगल नीच के हो जाएंगे और लग्नेश का यानी आपके राशि स्वामी का नीच का होकर सुख स्थान में बैठना कहीं ना कहीं आपकी एरिगेंसी को बढ़ाएगा, आपके ईगो को बढ़ाएगा, आपके अग्रेशन को बढ़ाएगा, गुस्से को बढ़ाएगा और उस ओवर कॉन्फिडेंस में आकर आप कुछ गलतियां कर बैठेंगे जिसका नुकसान आपको देखने को मिल सकता है इस महीने के लास्ट में। इसीलिए आपको सतर्कता क्या रखनी है कि ये जो विकार मैंने आपको बताया, ये विकार इस समय आपके जीवन में नहीं आने चाहिए। मंगल आप में वो लाएगा, वो ईगो की प्रॉब्लम लाएगा, ओवर कॉन्फिडेंट आप दिखाई देंगे, परंतु फिर भी आपको लोगों की बातों को सुनना है, धैर्य बनाए रखना है, अपना मेंटल बैलेंस खराब नहीं करना है और नहीं ओवर कॉन्फिडेंट होना है, वरना बहुत ज्यादा नुकसान की स्थितियों के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। अब मंगल चूंकि आपके एट्थ हाउस के लॉर्ड हैं, तो एट्थ हाउस का जो लॉर्ड है वो अपने से अष्टम पहले 20 अक्टूबर तक बैठेगा और उसके बाद नीच का होकर अपने से नवम आ जाएगा, यानी सुख स्थान में बैठेगा। यहां पर भी अगर मंगल की स्थिति की बात करूं तो अष्टम भाव के हिसाब से ओवरऑल मंगल इतने अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। यात्राएं करते समय सावधानी रखनी होगी। इस समय अपने प्रतिद्वंदियों से सावधान रहना होगा। अपने कार्यों को बहुत धैर्य के साथ करना होगा। अपने में एक सहनशीलता, विनम्रता का गुण लेकर आना होगा, तभी आप सफलता प्राप्त कर पाएंगे। इस समय कोई आपको कितना भी उकसाए, आपको कोई भी रिस्की काम करने से बचना है।
कोई भी ऐसा काम नहीं करें जिससे आपको बड़ी फाइनेंशियली रिस्क लेनी पड़े, वरना बहुत ज्यादा नुकसान भी हो सकता है। इस समय खुद खड़े रहकर अपने कार्यों को पूर्ण करें और रूटीन के कामों को ही चलने दें। अब आ जाते हैं द्वितीय भाव और सेवेंथ हाउस पर, यानी सेकंड और सेवेंथ हाउस के लॉर्ड हैं आपके शुक्र। अब शुक्र की स्थिति की अगर मैं बात करूं तो वर्तमान में तो शुक्र अपनी ही राशि में बैठे, बहुत ही बढ़िया बैठे, तुला राशि में स्वग्रही होकर बैठे और आपके सेवेंथ हाउस में बैठे, स्वग्रही होकर मालव्य नामक महापुरुष योग भी बना रहे। परंतु 13 अक्टूबर को शुक्र अपनी शत्रु राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे, यानी आ जाएंगे आपके अष्टम भाव में। अब 13 अक्टूबर तक का समय तो आपके लिए बहुत ही अच्छा और लाभ की स्थितियों को बढ़ाने का रहेगा। जो बिजनेस क्लास लोग हैं उनको बेटर अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, जो जॉब कर रहे हैं उनको अपने वर्क प्लेस पर अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। इस समय आपको कुछ बड़ी जिम्मेदारियां सौंपी जाएगी जिसको आप बखूबी निभाएंगे। कई टारगेट दिए जाएंगे जिनको आप फटाफट से अचीव कर लेंगे। यहां तक कि आपके कुलीग्स भी आपकी बातों को मानेंगे। एक टीम वर्क की तरह काम कर आप बड़े-बड़े अचीवमेंट इस समय प्राप्त करेंगे। लाइफ पार्टनर का भी पूरा सपोर्ट मिलेगा और शादी में आ रही अड़चनें समाप्त हो जाएगी। पर 13 अक्टूबर को जब शुक्र, चूंकि सौम्य ग्रह है और अष्टम भाव में आकर बैठेंगे, तो अष्टम भाव के वहां पर शुक्र का बैठना इतना अच्छा रिजल्ट नहीं देता। हालांकि सेकंड हाउस का लॉर्ड अपने से सप्तम जरूर बैठेगा, परंतु आप ये ध्यान रखें कि सेकंड हाउस में आपके गुरु बैठे हैं जो कि स्थान हानि करते हैं, जहां बैठते हैं उसकी स्थान हानि करते हैं। और सेकंड हाउस का लॉर्ड अष्टम में जाके बैठा है जो कि इतना अच्छा नहीं, हालांकि अपने घर को देख रहा है, गुरु की दृष्टि भी शुक्र पर है, तो इतना नुकसान नहीं होगा, पर फिर भी आपको संभल कर रहने की आवश्यकता रहेगी। कोई भी कार्य जल्दबाजी में आपको नहीं करना है। कुटुंब से आपको मान सम्मान पूरा मिलेगा। इस समय आप जो काम अपने हाथ में लें उस काम को स्किप ना करें, यानी उस काम को काल करे सो आज कर और आज करे सो अब वाली प्रवृत्ति बना ले, तब आप अच्छा लाभ अचीव कर पाएंगे। जो आपने अभी अचीवमेंट किए, जिस लेवल पर आप पहुंचे उससे नीचे नहीं जाएंगे, उस लेवल को आप मेंटेन रखेंगे। अब चूंकि शुक्र सेवेंथ हाउस के लॉर्ड है, तो 13 अक्टूबर तक तो अपने ही घर में मालवीय नामक महापुरुष योग बना रहे हैं। बहुत जोरदार टाइम पीरियड। ये जो बुटीक का काम करते हैं, कपड़ों का काम करते हैं, खाने का काम करते हैं, रेस्टोरेंट का, होटल का काम करते हैं, परफ्यूम का, फ्लावर का, डेकोरेटिव वॉल पीसेस का, इंटीरियर का, फैशन से रिलेटेड कोई भी काम अगर आप करते हैं, ट्रैवल बिजनेस करते हैं, 13 अक्टूबर तक का समय आपके लिए बहुत ही बढ़िया है।
पर उसके बाद जब सेवंथ हाउस का लॉर्ड अपने से एक घर आगे जाकर बैठेगा, तब यहाँ पर शुक्र की पोजीशन थोड़ी सी चेंज हो जाएगी, क्योंकि अष्टम में शुक्र अच्छे रिजल्ट नहीं देंगे, घुमाएंगे बहुत पर प्रॉफिट कम देंगे, यात्राएं ज्यादा होगी परंतु लाभ कम होगा, यानी कुछ स्ट्रगल ज्यादा हो जाएगा काम में, पर आपको अपनी मेहनत को इस समय दुगना कर ही देना है। अगर आप अपने रिजल्ट को मेंटेन रखना चाहते हैं, अपने सफलताओं को मेंटेन रखना चाहते हैं, अचीवमेंट्स को मेंटेन रखना चाहते हैं, तो आपको मेहनत को दुगना कर देना चाहिए, तो शुक्र आपको बेहतर परिणाम देंगे। तो ये हुई शुक्र की पोजीशन की बात। अब आते हैं आपके थर्ड हाउस और आपके सिक्स्थ हाउस पर। देखिए, थर्ड और सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड हैं बुध। अब यहां पर बुध आपके वर्तमान में उच्च के होकर विराजमान है। 10 अक्टूबर को बुध अपनी अतिमित राशि तुला में प्रवेश करेंगे और लगभग पूरे माह यानी 29 अक्टूबर तक बुध आपके सेवंथ हाउस में जाकर विराजमान होंगे और ये बुध के रिजल्ट को और ज्यादा बेटर करेगा। देखिए, अब मैं अगर बात करूं पराक्रम भाव की, देखिए पराक्रमेश 10 अक्टूबर तक तो बेस्ट रिजल्ट दे रहे हैं आपको, उच्च के हो रखे हैं और उच्च के होकर आपको आपकी पावर को बढ़ा रहे हैं, बुद्धिमत्ता को बढ़ा रहे हैं, इंटेलिजेंसी से जो भी काम आप कर रहे हो उसमें सफलता मिल रही है। अब 10 अक्टूबर को जब बुध आपके सेवंथ हाउस में आ जाएंगे तो अपने से पंचम जाकर बैठेंगे और पराक्रमेश का अपने से पंचम जाकर बैठना बहुत ही अच्छे रिजल्ट बुध के आपको दिलवाएगा और बेहतरीन परिणाम आपको प्राप्त होंगे। राजनीति में आपके अटके हुए काम संपन्न हो जाएंगे, आपको कोई बड़ा अचीवमेंट राजनीति में मिलेगा, भाई बहनों से अच्छा सपोर्ट मिलेगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस अप होगा। इस समय आप जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता अच्छी मिलेगी। रोग भाव का स्वामी पहले अपने ही घर में स्वग्रही होकर विराजमान होगा और 10 अक्टूबर को आ जाएगा आपके सेवंथ हाउस में और दोनों ही परिस्थितियों में स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। बुध आपको रिकवर करेंगे, आपको मेंटली बहुत सपोर्ट करेंगे, जिससे आप बहुत जल्दी जल्दी रिकवर हो जाएंगे और स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं खत्म हो जाएगी। वहीं इस समय आप अपने राइवल्स को भी पछाड़ देंगे। हर काम में आप बुद्धि और युक्ति और मेहनत तीनों से सफलता जरूर प्राप्त करेंगे, परंतु आपको ध्यान रहे बुद्धि का उपयोग ज्यादा करना है, जल्दबाजी में डिसीजन लेने से बचना है। यहां पर कर्ज की स्थितियां बढ़ सकती है, इसीलिए कर्ज की स्थितियों के लिए आपको बहुत ज्यादा मनी मैनेजमेंट आना चाहिए। जितना अच्छा आप मनी मैनेजमेंट करेंगे, कर्ज की स्थितियां उतनी ही कम होती चली जाएगी। तो बुध ओवरऑल आपको इस पूरे महीने अच्छे रिजल्ट दे रहे हैं। अब आते हैं आपके फोर्थ हाउस पर, यानी सुख स्थान पर।
सुख स्थान की अगर मैं बात करूं तो सुखेश तो चंद्रमा है और 20 अक्टूबर को मंगल नीच के होकर सुख स्थान में आएंगे, भूमिपुत्र भी हैं। तो आपको विशेष रूप से फोर्थ हाउस के हिसाब से क्या ध्यान रखना है कि ट्वेंटी अक्टूबर के बाद आपको कोई भी बड़ी प्रॉपर्टी से संबंधित डील नहीं करनी है। अगर आप अपना नया घर लेना चाहते हैं, डील लगभग फाइनल है, तो जो भी काम करना है आपको ट्वेंटी अक्टूबर से पहले कर लेना है। वाहन के रखरखाव पर भी खर्चा आ सकता है, उसका भी विशेष रूप से आपको ध्यान रखना होगा। आपने सर्विसिंग बहुत लंबे टाइम से नहीं कराई है तो करवा लीजिए। ऑटोमोबाइल कंपनियां और ऑटोमोबाइल से संबंधित अगर आप कोई भी काम करते हैं तो ट्वेंटी अक्टूबर से पहले कोई भी बड़ी डील करनी है तो कर लीजिए, उसके बाद कोई भी बड़ी रिस्क मत लीजिएगा। ये मेरी एडवाइस है आपको। तो थोड़ी सी सावधानी के साथ आपको आगे बढ़ना होगा। अब आते हैं आपके फिफ्थ हाउस पर। फिफ्थ हाउस के लॉर्ड हैं सूर्य और सूर्य वर्तमान में अपनी मित्र राशि कन्या में विराजमान है और सेवनटीन्थ अक्टूबर को, सत्रह अक्टूबर को वे हो जाएंगे नीच के और आ जाएंगे तुला राशि में। यानी फिफ्थ हाउस का लॉर्ड नीच का होकर सेवनटीन, सेवनटीन्थ अक्टूबर को आपके सेवंथ हाउस में बैठेगा। अब यहां क्या दिक्कतें आने वाली है, सेवनटीन्थ अक्टूबर के बाद जब सूर्य नीच के हो जाएंगे तो गवर्नमेंट जॉब के लिए अगर आपने एग्जाम दे रखे हैं तो उसकी निराशाजनक परिणाम आ सकते हैं। वहीं मेडिकल के स्टूडेंट्स को अपनी पढ़ाई में दिक्कतें आ सकती है, जो आपने अपना टारगेट बनाया उससे आप चूक सकते हैं। इस तरह की परेशानियां आ सकती है जब सूर्य नीच के हो जाएंगे। कुछ वर्क प्लेस पर गलत आरोप लगना, कोई लेखनी या फिर कोई सांस्कृतिक अगर आप कुछ कार्यक्रमों में पार्ट लेते हैं, आप कोई कला के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो कोई ना कोई कंट्रोवर्सी में फंस जाएंगे। इसीलिए आपको बहुत संभल कर रहने की आवश्यकता रहेगी, आपको बहुत सावधानी के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा। सेवनटीन्थ अक्टूबर के बाद अगर हो सके तो आप ऑरेंज या रेड कलर के कपड़ों को अवॉइड करें। सूर्य आपको बेहतर परिणाम देना प्रारंभ कर देंगे। थोड़ा सा आपको अपनी बोली पर ध्यान देना है, सोच समझकर डिसीजन लेना है, जल्दबाजी में कुछ भी नहीं करना है और किसी के बहकावे में नहीं आना है। बस इन सावधानियों के साथ आगे बढ़ेंगे तो आपको सूर्य के खराब परिणाम नहीं झेलने पड़ेंगे। अब आ जाते हैं सीधा आपके भाग्य स्थान और आपके ट्वेल्थ हाउस पर, यानी खर्च भाव पर। अब मैं भाग्य स्थान और खर्च भाव की बात करूं तो उसके स्वामी हैं गुरु, जो कि आपके सेकंड हाउस में जाकर विराजमान हो रहे हैं। गुरु की पोजीशन लगातार इसी तरह से बनी हुई है क्योंकि गुरु लंबे समय तक एक ही जगह रहते हैं, लगभग एक वर्ष का समय गुरु का रहता है।
इसीलिए इस समय आपको ज्यादा भाग्य को नहीं आजमाना है, कर्म प्रधान बने, आध्यात्मिक कार्यों में अपना मन लगाए ताकि एक पॉजिटिविटी का संचार आपके अंदर लगातार कंटिन्यूअसली होता रहे। जॉब से जुड़े हुए लोगों को जॉब की तलाश और तेज कर देनी चाहिए, तब आपको अच्छी जॉब मिलेगी। हायर एजुकेशन से जुड़े हुए छात्रों को थोड़ी सी अधिक पढ़ाई में एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। मनी मैनेजमेंट आना जरूरी है, गुरु मैनेजमेंट करना सिखाते हैं, इसीलिए अपने पैसों को कहां पर आपको निवेश करना है, कहां नहीं करना है, कितना खर्च करना है, बजट देखकर चलना है, ये सब आपको मैनेज करना सीखना होगा। अगर आपने ये कर लिया तो दिक्कत नहीं आएगी। राहु आपको यात्राएं करेंगे, धार्मिक कार्यों में खर्च करवाएंगे, परंतु ये खर्चे आपके आध्यात्मिकता को बढ़ाएंगे, आपकी पॉजिटिविटी को बढ़ाएंगे। अब आते हैं आपके टेंथ और इलेवेंथ हाउस पर। टेंथ और इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड है शनि, जो कि इलेवेंथ हाउस में स्वग्रही हो रहे हैं। यहाँ पर शनि का स्वग्रही होकर बैठना आपके कार्यों में आपको बहुत अच्छी सफलता दिलाएगा। आपके काम फटाफट से होंगे। वहीं जो शनि अब तक रिजल्ट देते आ रहे हैं उन रिजल्ट को इंप्रूव करते हुए दिखाई देंगे। इस समय काम में कठिनाइयां जरूर आएगी, बॉस से भी खींचतान रह सकती है, परंतु आप जो काम डेडिकेशन से करेंगे उसका लोहा आप अपने बॉस से भी मनवा लेंगे, यानी उसका रिजल्ट आपको जरूर मिलेगा। सर्कल और लेवल बढ़ेगा। इस समय सामाजिक कार्यक्रमों में आपकी भागीदारी बढ़ेगी, मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा। तो ये हुई मेष राशि वालों के अक्टूबर माह के मासिक राशिफल की बात। अब आ जाते हैं कुछ उपायों पर। तो आपको पता है चूंकि मंगल और सूर्य दो ग्रह नीच के ओर है, तो लाल चीजों का दान आपको करना चाहिए। सुर्ख लाल चीजों का दान करें मंगल के लिए मंगलवार के दिन, और गेहूं का दान आपको रविवार के दिन सूर्य के लिए करना है। कम से कम इस एक माह आपको ये कार्य जरूर करना चाहिए। मेष राशि के लोगों को महाअष्टमी के दिन महागौरी को गुड़ की खीर चढ़ानी चाहिए। अगर आप कन्या पूजन कर रहे हैं तो पीला रुमाल और ग्यारह रुपए की दक्षिणा देकर कन्याओं को विदा करें। मेष राशि के जातकों को श्राद्ध पक्ष के दौरान तांबे की धातु से बने सिक्के को पानी में प्रवाहित करना चाहिए। साथ ही श्राद्ध पक्ष में प्रतिपदा के दिन अपने परिजनों के नाम से गरीबों को भोजन करवाएं। सर्वपितृ अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ की पूजा करें और इस दिन सुबह जल्दी उठकर उसके नीचे दीपक जरूर जलाएं। नवरात्रि में मां को प्रसन्न करने के लिए दुर्गा सप्तशती और दुर्गा चालीसा का पाठ करें। विजयदशमी के दिन मेष राशि के जातकों को ओम राम भद्राय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए और भगवान श्री राम की पूजा अर्चना करें। तो ये हुई कुछ उपाय जो कि इस माह के हिसाब से मैंने आपको बताया। पर यदि आप अपनी कुंडली में ग्रहों की स्थिति के बारे में जानना चाहते हैं कि जन्म पत्रिका में ग्रहों की स्थिति कैसी है, क्या बदलाव संभव है, कौन से योग बन रहे हैं, कौन से शुभ हैं, कौन से अशुभ हैं, क्या रेमेडीज आपको करनी चाहिए जिससे आप अपने फ्यूचर को संवार सकें और वर्तमान में आ रही समस्याओं को सॉल्व कर सकें। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप करके आप संपर्क भी कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।